के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आज CAMPUS TOUR जो है उसके अंतर्गत हम आरसीआई के हिंदी मीडियम अर्थात एच ब्लॉक का CAMPUS TOUR जो है वो करने जा रहे हैं। मेरे साथ में है हमारे RCI Hindi medium school के principal mister Laxman Prasad Saini ji. Sir, आज CAMPUS TOUR के अंतर्गत हमारे एच ब्लॉक का CAMPUS TOUR होना है और स्कूल जैसा कि शुरू होगा उससे पहले हम यहाँ खड़े हुए हैं। अभी बसें जो आना प्रारंभ होंगी तो आज हम चाहेंगे कि हमारी बसें आती तब से लेकर के और जब तक छुट्टी होगी तब तक का पूरा CAMPUS TOUR जो है हम हमारे बच्चे और हमारे पेरेंट्स जो हैं उनके लिए हम करना चाहेंगे। तो मैं चाहूँगा कि आज का जो CAMPUS TOUR है उसमें सबसे पहले सर, जैसे कि अपने यहाँ लगभग चालीस गाड़ियों से बच्चे स्कूल में आते हैं और वो जो चालीस गाड़ियाँ अलग अलग रूटों से गाड़ियाँ आती हैं और जिसमें लगभग पच्चीस से तीस किलोमीटर तक बच्चे जो है बसों के माध्यम से हमारे यहाँ पहुँचते हैं।
हाँ। हम्म।
इसमें मैं बता दूं कि गाड़ियाँ जो है मुंडावर से, इधर से जयपुर ज़िले में कोटपुतली से और इधर से नारायणपुर जो तहसील है उससे मुंडावर तहसील हो गया, इधर से बहरोड तहसील होगी, यहाँ से बच्चे अपने गाड़ियों के माध्यम से आते हैं।
आते हैं।
अभी अपने जो बच्चे हैं वो गाड़ियाँ अभी आने वाली हैं। सभी बताऊँ मैं आपको, अभिभावकों की जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगा कि हमारी जो गाड़ियाँ हैं वो पहले एस डी एम ऑफिस होकर के आया करती थी क्योंकि रास्ता थोड़ा सा लॉन्ग था। बाद में आप सबके आशीर्वाद से, भगवान के आशीर्वाद से क्या है कि जो रास्ता जो है वो आजकल कोटपुतली रोड से बिल्कुल ही स्कूल जो है वहाँ पहुँच चुका है।
पहुंच चुका है।
हमारे स्कूल का गेट जो है मेन गेट वहाँ लग चुका है। उधर से अभी गाड़ियाँ आएंगी, गाड़ियों में हमारे बच्चे आएंगे, उन बच्चों का भी हम आपको दिखाना शुरू करेंगे। देखो जैसे आपको पता चल रहा है, जैसे गाड़ियाँ अब आना शुरू हो गई है, इन गाड़ियों से अब बच्चे जो हैं अब अपने पहुंचेंगे। ये हमारे एच ब्लॉक जो है इसके दो भाग चलते हैं। ब्लॉक सी जो है इसमें हमारे नर्सरी से लेकर के और फिफ्थ तक के जो बच्चे हैं वो हमारे इस ब्लॉक में पढ़ते हैं जो जस्ट बगल में रहेगा। और कक्षा सिक्स्थ से लेकर से कक्षा ट्वेल्थ तक के जो बच्चे हैं हमारे इस ब्लॉक यानी इस बिल्डिंग में पढ़ते हैं। और ये गाड़ियाँ भी आ रही हैं। सर अभी शुरुआत जो होगी, अब जो अपनी असेंबली जो है उसकी भी अपन शुरुआत करना चाहेंगे। तो असेंबली जैसे प्रारंभ होगी तो मैं चाहूँगा कि हमारी पूरी असेंबली जो है, असेंबली का जो कार्यक्रम भी करते हैं वो भी अभिभावक जो देख पाएँ। तो असेंबली जो है इसको भी आज पूरा हम लोग उनको विजिट करवाएंगे। मैं बताना चाहूँगा कि असेंबली जो है उसमें ऐसा नहीं है कि बच्चे को केवल असेंबली में बुलवा लिया गया। अपने यहाँ असेंबली में जो है अपने आप ही बच्चे आकर के अपने लाइनों से खड़े होते हैं। उसके बाद में पूरा जो असेंबली का कार्यक्रम है, कोशिश ही रहती है कि बच्चे उस असेंबली के कार्यक्रम को करवाएं।
करवाएं।
उसमें जो कार्यक्रम है जैसे प्रार्थना, गायत्री मंत्र तो नॉर्मल है, लेकिन आज जो जरूरी है आज के ज़माने कि बच्चा जो है उसको मानसिक टेंशन नहीं हो, इसके लिए योग जो है वो पर डे स्कूल में रेगुलर जो है बच्चों को करवाए जाते हैं।
हाँ,
योग में अनुलोम विलोम, उसी में ओम उच्चारण, उसी में भ्रामरी, अन्य जो विभिन्न प्रकार के योग इसलिए करवाते हैं ताकि बच्चे जो है उनका मानसिक विकास हो सके और उनको किसी प्रकार की कोई टेंशन नहीं रहे।
ओम उच्चारण, हाँ,
इसी के साथ में जो बच्चे हैं उनमें असेंबली के दौरान जी के, आज क्या है कि बच्चे को हर क्षेत्र में जाकर के और कंपटीशन देना है, कंपटीशन देने के लिए उनको जी के जो है उसके क्वेश्चन तैयार करवाने पड़ते हैं। बच्चा बारहवीं के बाद में जी के के क्वेश्चन सर तैयार करेगा, तो अपने यहाँ जी के के जो क्वेश्चन है वो प्रेयर में पर डे जी के के क्वेश्चन जो है वो करवाए जाते हैं।
हम्म, प्रेयर में पर डे जी के के चलते हैं,
पर डे पांच क्वेश्चन जो है बच्चों को जी के, जिसमें करंट करंट जी के और जैसे हिस्ट्री और पॉलिटिकल और ज्योग्राफी से रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन जो है, हिंदी और मैथ से रिलेटेड जो क्वेश्चन है बच्चों को पर डे उसमें लिखवाते हैं।
करंट जी के, हाँ, साइंस, हिंदी, हाँ, प्रत्येक सब्जेक्ट से संबंधित क्वेश्चन लिखवाते हैं।
प्रत्येक जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो हम जी के में उसमें बच्चों को दिया जाता है। इसके अलावा बच्चा आज अपनी अभिव्यक्ति, अपनी बात आगे चल करके या स्कूल लेवल पर बच्चा अपनी बात कह सके, लोगों के सामने बोल सके, इसके लिए हमने एक रैंडमली सिस्टम कर रखा है प्रेरक प्रसंग के लिए। प्रेरक प्रसंग के रूप में बच्चे खुद आते हैं, उनका रोल नंबर जो है बोला जाता है, उसके अकॉर्डिंग बच्चा आता है और अपने ही साथियों को और स्टाफ को मोटिवेट करता है।
Talented teachers and my brother and sister.
इससे क्या है कि बच्चों में आ, मतलब बोलने की जो कैपेसिटी है, अभिव्यक्ति जो है बढ़ जाती है, जो अभी आप देखेंगे बच्चे जो अपने साथ में, इसी के साथ में टीचर्स की ओर से भी उनको Motivation दिया जाता है ताकि बच्चे उसमें रहें।
आज मैं आपको एक मोटिवेशन स्पीच सुनाना चाहती हूँ, जो सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से पढ़ना चाहिए, that is your right. You.
तो कहने का मतलब है कि असेंबली जो है एक बहुत ही रोमांचक, बहुत ही उत्सुकता के साथ में बच्चे जो है वो असेंबली करते हैं। उसके बाद में बच्चे जो है क्लासरूम में पहुंचते हैं।
उससे पहले हम प्रेयर में अखबार भी बच्चों से पढ़वाते हैं।
अच्छा, news हमें बता, जैसे सर ने बताया कि जो news है पर डे क्या चल रहा है देश में, स्टेट
हाँ, न्यूज़पेपर,
आज के कुछ मुख्य समाचार
में, हमारे
हाँ, बच्चों को
इस प्रकार हैं।
चारों तरफ क्या चल रहा है, वो बच्चों की नोटिस में रहे।
साजिशों पर सख्ती, पी एफ I और आठ राज्यों के संगठनों पर U P ए के तहत प्रतिबंध, आतंकी
इसके लिए बच्चे जो है वो news जो है उसको per day जो है news जो असेंबली में उसके माध्यम से बच्चों को
इसके माध्यम से बच्चों को आगे बढ़ाने का काम किया जाता है।
पालन पोषण पर ताला, आतंकी
आगे बढ़ाने का पूरा
बच्चे आगे आए,
संगठन घोषित।
काम किया जाता है।
उनकी झिझक दूर हो।
ये सब चीज़ें अभी जैसे आप देख रहे हैं कि ये सब चीज़ें बच्चे कर रहे हैं रेगुलर, इस बात को जैसे बच्चे असेंबली में इस कार्यक्रम को कर रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि जो पेरेंट्स हैं इस प्रकार से जो अपने बच्चों को क्या क्या असेंबली के माध्यम से बच्चा सीख सकता है वो सब चीज़ें हमने यहाँ बताने की कोशिश की है। इसके साथ ही मैं अभिभावक और मित्रगणों से ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ ब्लॉक एच यानी हिंदी मीडियम जो है उसके बच्चों की असेंबली दो ग्रुपों में होती है। बच्चों की लर्निंग जो है उसकी कैपेसिटी अलग अलग होती है। छोटे बच्चे जो नर्सरी से फिफ्थ तक पढ़ते हैं वो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, उनको असेंबली में बहुत सी एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो अलग से सिखानी पड़ती हैं। इसलिए इसके जस्ट बाद में जो असेंबली होगी उस असेंबली में केवल और केवल जूनियर ग्रुप अर्थात नर्सरी से और फिफ्थ तक के जो बच्चे हैं वही असेंबली में पहुँचेंगे।
सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की जो असेंबली होती है उसमें अलग जो असेंबली करवाते हैं, क्योंकि दोनों ही स्टेज के ऊपर बच्चों को सीखने के लिए, बच्चों को सिखाने के लिए, बच्चों को समझाने के लिए, बच्चों को मोटिवेट करने के लिए अलग अलग स्टेज हम लोगों को यूज करनी पड़ती है, जिससे कि छोटा बच्चा उसी के अकॉर्डिंग सीख सके और बड़ा बच्चा जो है उसी के अनुसार उसको मोटिवेशन और उसकी असेंबली में वो कार्यक्रम करवाया जा सके। इसलिए अब जो असेंबली होगी वो प्राइमरी ब्लॉक अर्थात हमारे ब्लॉक सी की होगी, जिसको भी आप देखेंगे कि उसमें भी छोटे छोटे बच्चे किस प्रकार से रोमांचक रूप से और उत्सुकता के साथ में मोटिवेशन वो छोटे छोटे बच्चे भी देते हैं, कविताओं के माध्यम से देते हैं, अपनी बातों के माध्यम से देते हैं। ज़्यादातर बच्चे जो छोटे छोटे होते हैं उनको कविताओं के माध्यम से अपने ही साथियों को मोटिवेट करने के लिए इसमें चांस दिया जाता है। उनके स्टाफ के द्वारा जो है हमारे बच्चे जो होते हैं उनको मोटिवेशन दिया जाता है। उसमें भी उसी प्रकार से योग जो है उसको शुरू करवाया जाता है, जिससे बच्चे जो है उनको बचपन से योग की आदत पड़े। इसलिए मैं चाहूँगा कि ये जो असेंबली है इसको भी अभिभावक जो है ध्यानपूर्वक देखें। Thank you.
Good morning all of you, respect teacher and loving brother and sister. My name is Ishant Yadav. I read in fifth class. हम उलस रहा माटी का कन कन उमड़ रही रसधार है, त्योहारों का देश हमारा, हमको इससे प्यार है।
असेंबली आपने देखा। अब असेंबली के उपरांत हम चाहेंगे कि कक्षा कक्ष को भी सर हम विजिट करना चाहेंगे।
बिल्कुल।
इसी के साथ में हम अभिभावकों को उनकी सुविधाओं के लिए, उनकी व्यवस्थाओं के लिए, उनको किसी प्रकार की असुविधा नहीं हो, इसके लिए जो भी जहां भी हमने नॉन टीचिंग स्टाफ बैठा रखा है उन सबके बारे में परिचय अपन देना चाहेंगे कि कौन कहाँ किस स्टेज पर पेरेंट्स अगर हमारे यहाँ ब्लॉक एच में पहुँचते हैं तो उनको उनकी सुविधाओं के लिए कहाँ कहाँ उनको मिलना होता है।
बिल्कुल।
इसी के अलावा मैं आप लोगों को और हमारे प्रिंसिपल साहब हम मिलकर के आपको ये बताएंगे कि बच्चों के लिए डाउट काउंटर्स कहाँ लगे हुए हैं, बच्चों की क्लासें किस प्रकार से चलती हैं, किस प्रकार से टीचर्स जो हैं वो बच्चों को अपने जो स्टडी मटेरियल है वो बच्चों तक प्रोवाइड करवाते हैं। इसके लिए हम चाहेंगे कि हम अब एच ब्लॉक जो है उसकी असेंबली हो चुकी है, उसके बाद में हम क्लासें जो है वो विजिट करें। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सर ये अपने एच ब्लॉक जो है इसका main entrance है, और मैं ये भी बताना चाहूँगा यहाँ कि ये जो मेन एंट्रेंस है इधर से स्टाफ और बॉयज यानी लड़कों की एंट्री जो है वो इधर से है।
H block इधर से
लड़कों के लिए हमारे यहाँ दो एंट्री है, एक एंट्री ये है, एक इसी बिल्डिंग जो है इसके यानी दक्षिण दिशा में इधर बच्चों के लिए लड़कों के आने जाने के लिए उधर से भी एक गेट है, उससे केवल लड़कों का ही आना जाना होता है।
दक्षिण दिशा
गर्ल्स की व्यवस्थाओं के लिए मैं बताना चाहूँगा, गर्ल्स की व्यवस्थाएं जो है उनके लिए टोटल व्यवस्थाएं जो है, रैंप जो इधर बना हुआ है, गैलरी जो उधर बनी हुई है, उनके लिए टॉयलेट्स की टोटल फैसिलिटीज जो है वो उधर है, बच्चियों के लिए पानी की टोटल फैसिलिटीज उधर है, बॉयज़ के लिए टोटल फैसिलिटीज जो बिल्डिंग है इसके इस साइड में, जैसे मैं जहाँ खड़ा हुआ हूँ उसके राइट हैंड की तरफ बॉयज़ के लिए और लेफ्ट हैंड की तरफ गर्ल्स के लिए टोटल फैसिलिटीज है। इसके अलावा जब स्कूल चल रहा है उस स्कूल चलते समय बच्चों के लिए बच्चियों के लिए पानी और टॉयलेट्स की टोटल जो फैसिलिटीज है अंदर भी है, कैंपस के अंदर भी है।
कैंपस में
तो उसके अकॉर्डिंग ताकि नए जो बच्चे आते हैं उनको किसी प्रकार की कोई सुविधाएं नहीं, असुविधाएं नहीं हो, बच्चों को किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम्स नहीं आई, इसके लिए हमने सेपरेट कर रखा है।
ऐसी
इसी प्रकार इस बिल्डिंग में जैसे हम अंदर जाएंगे तो मैं पहले बता दूं कि इसमें दो जीने हैं, एक सेपरेट गर्ल्स के लिए जो बिल्डिंग के उस साइड में है और दूसरा जो है केवल बॉयज के लिए जो केवल इधर है।
गर्ल्स के लिए एक सेपरेट,
अर्थात सेपरेट सेपरेट जो है ये फैसिलिटी जो है बॉयज और गर्ल्स के लिए यहाँ कर रखी है। अब हम एंट्री करना चाहेंगे। सर, प्रिंसिपल सर, आप चाहेंगे कि जैसे माना पेरेंट्स जो आए तो जैसे हम एंट्री करेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पहुंचे, लिखा हुआ रिसेप्शन, रिसेप्शन पर सर आप, हाँ विक्रम जी, हमारे यहाँ विक्रम जी बैठे हुए हैं। तो विक्रम जी, यहाँ पेरेंट्स आपके पास यदि पहुंचते हैं या टीचर आपके पास पहुंचते हैं या ड्राइवर्स आपके पास में, तो आप किन की और किस प्रकार से हेल्प करते हैं, थोड़ा सा हमारे पेरेंट्स को बताइए।
सर मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ जैसे ही किसी प्रकार की जैसे बच्चों से संबंधित हो, कोई अभिभावक आए, अभिभावक किसी बच्चे की यदि शिकायत है या कोई भी कार्य है या स्टाफ से संबंधित कोई कार्य है, बसों से संबंधित कोई कार्य है, उसमें पूरी जो भी समस्या है उसको मैं नोट करता हूँ।
हम्म
नोट करने के बाद संबंधित जो भी डिपार्टमेंट है उस तक मैं प्रेषित करता हूँ और वहाँ से जो डिसीजन आता है वो वापस मैं अभिभावकों से, जैसे बच्चों से, गुरुजियों से, उनको वापस मैं प्रेषित करता हूँ सर।
जी जी, ओ समझे सर, मतलब ब्लॉक एच से रिलेटेड, ब्लॉक एच से रिलेटेड अगर माना बच्चे को कोई प्रॉब्लम आई है, पेरेंट्स को कोई प्रॉब्लम्स आ रही है या उनकी कोई सजेशन है, टीचर्स के कोई सजेशन है या उनकी कोई प्रॉब्लम्स है, आपका कहने का मतलब है teaching, non teaching staff, parents और बच्चे सभी से संबंधित किसी भी प्रकार के डाउट्स हो, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स हो, किसी प्रकार के सजेशन हो, वो आपके पास आपके पास नोट करवाते हैं।
ये संभालता हूँ सर मैं। जी सर। हाँ सर। हाँ जी, उन सबको नोट करता हूँ नोट करता हूँ सर,
नोट करने के बाद में आप उसका सोल्यूशन करवाते हैं सर।
सॉल्यूशन करवाता हूँ,
वो सोल्यूशन फिर उसके बाद में जो संबंधित कैंडिडेट जिसने आपको कंप्लेंट नोट करवाई है
हाँ
नोट करवाइए,
उस तक वापस
उसी तक सोल्यूशन करके वापस मैसेज करते हैं।
मैसेज करता हूँ।
आ, मुझे दिखाएंगे जैसे ये रजिस्टर किससे रिलेटेड है आपके?
फोन से संबंधित प्रतिदिन
ये फ़ोन से संबंधित जैसे प्रतिदिन जो बच्चे, तो उसको मैं कॉल भी करता हूँ सर।
ओ, आपका मतलब है कि जैसे माना कोई बच्चा एब्सेंट रह गया है, इसी से कॉल करते हैं।
हाँ
किसी बच्चे का अगर कोई सजेशन, तो कंप्लेंट रजिस्टर जो आप बता रहे हैं वो कंप्लेंट रजिस्टर आपने तैयार कर रखे हैं।
ये लो सर,
हम्म पंद्रह नौ, सत्रह नौ, अठारह नौ। अच्छा, ये इसमें कंप्लेंट लिखी गई है, इधर संबंधित जिसने कंप्लेंट करवाई है उसके सिग्नेचर हो जाते हैं।
कंप्लेंट करवाई है।
जी सर।
ठीक है, मैं बताना चाहूंगा कि पेरेंट्स जो है, देखिए कई बार क्या होता हो सकता है कि स्कूल में किसी कारणवश फोन जो है वो पिक नहीं हो पाया हो, पेरेंट्स स्कूल में पहुंचा है तो सबसे पहले मेन गेट के ऊपर ही उसको किस से किस प्रकार का काम है, उनको किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आए। सर बहुत ही अच्छी व्यवस्था कि यहीं से पेरेंट्स को जहां भी उनको जाना है।
हाँ, सारी व्यवस्थाएं यहीं से हो जाती है।
हाँ, माना पेरेंट्स फीस जमा करवाने के लिए आए तो वो
तो संबंधित जैसे ही वो अकाउंटेंट है वहां तक मैं उनको भेजता हूँ सर।
अच्छा, फीस का जो कार्य है वो उसका ऑफिस अपना जो सेपरेट है।
उसका।
मैं बताऊं पेरेंट्स को फीस से रिलेटेड काम यहाँ नहीं होता है, फीस से रिलेटेड काम के लिए मैं आपको बाद में बताऊंगा। हाँ सर आइए। तो सर मैं आगे जानना चाहूंगा, ये हमारे students help desk, students help desk में राकेश जी हमारे यहाँ हैं।
students help desk,
तो राकेश जी, आप किस प्रकार से बच्चों की सहायता करते हैं?
मैं सर बच्चे जैसे रिकॉर्ड से संबंधित कोई कार्य हो तो कोई समस्या हो उसका समाधान करता हूँ और रिकॉर्ड से संबंधित जो भी कार्य है उसको संपन्न करवाता हूँ।
मतलब बच्चों के रिकॉर्ड से रिलेटेड, बच्चे की माना टी सी है उसमें कोई प्रॉब्लम है, बच्चे की मार्कशीट में कोई प्रॉब्लम है, बच्चे को कोई डॉक्यूमेंट्स चाहिए, अध्ययन प्रमाण पत्र चाहिए, उसको कोई डॉक्यूमेंट्स माना निकलवा, तो वो सब हेल्प आप करवाते हैं।
हाँ, रिकॉर्ड से उसमें हाँ, उसके लिए वो मैं करवा।
तो वो रिकॉर्ड की जो हेल्प है उसको करने के लिए आप किस तक पहुंचाते हैं, भेजते हैं?
जैसे हमारे पास बाबू है, अजय जी है, मैं यहाँ पे ही हूँ, अजय जी से करवाते हैं।
तो प्रिंसिपल सर और अजय जी जो हैं वहां तक पेरेंट्स को प्रॉब्लम नहीं आए तो उसमें हेल्प आप करते हैं।
हाँ, उसको हेल्प
तो अजय जी आपके अंदर बैठते हैं।
हाँ।
ओके,
ये कंप्यूटर शाखा है।
ये मैं बताना चाहूँ पेरेंट्स को कि कंप्यूटर शाखा है, बच्चा या पेरेंट्स यहाँ अगर कोई प्रॉब्लम है रिकॉर्ड से रिलेटेड कोई भी बात है तो यहाँ राकेश जी तक पहुंचते हैं और उसके बाद में वो हेल्प करने के लिए इस कंप्यूटर जो ऑफिस है इसमें यहाँ तक जो है पेरेंट्स की हेल्प के लिए राकेश जी पहुंचा देते हैं और यहाँ अजय जी बैठते हैं जो ऑनलाइन और ऑफलाइन आप बच्चे के रिकॉर्ड से रिलेटेड टोटल काम आप देखते हैं।
जी सर।
तो आप
तकनीकी जो भी काम है या बाहर से हेल्प डेस्क से जो भी स्टूडेंट के बारे में जो भी जानकारी लें या जो भी कार्य करवाएं वो वहाँ तक पहुँचा।
बच्चे को board से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आए, board के फॉर्म से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है, बच्चे को फॉर्म से रिलेटेड या कोई फॉर्म उसको भरना, इससे रिलेटेड जो मैसेज है या जानकारी है,
हाँ, जो भी उनको समस्या आती है या जो भी जानकारी यहाँ से उनको उपलब्ध करवाई।
बहुत अच्छा। मतलब बच्चे को यदि माना बच्चा कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़ रहा है और कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ते हुए भी उसको कौन कौन से फॉर्म लगाने हैं, किस किस फॉर्म को वो भर सकते हैं या board से रिलेटेड किस किस काम को कैसे कर सकते हैं, वो भी बच्चों की हेल्प होती है। चलो बहुत अच्छा। इसके अलावा ये जो एरिया है ये पेरेंट्स जो है उससे रिलेटेड है। यहीं पर प्रिंसिपल ऑफिस है और यहीं डायरेक्टर ऑफिस यानी मेरा ऑफिसर, यहाँ पेरेंट्स के लिए हेल्प डेस्क है। ये जो गेट लगा हुआ है इसके अंदर बच्चों की पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं हो तो ये पैक है।
इसके लिए
इसके बाद में जो पूरा काम शुरू होता है वो स्टाफ और बच्चों के लिए होता है। तो मैं चाहूंगा कि हम क्लास जो है वो विजिट करें। तो सर ये जैसे हम यहाँ मेन जो कैंपस है उसके मेन जो एंट्री है उसमें हम एंट्री कर चुके हैं और मैं देख रहा हूँ कि चारों तरफ से जो बिल्डिंग है आप देखें कि वेंटिलेशन है इसमें, अगर लाइट चली जाती है तो भी बच्चों को किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम्स नहीं आती है। और ये बच्चे जो हैं इनके परसेंटेज के अकॉर्डिंग, ताकि बच्चों में मोटिवेशन हो, इसके लिए बच्चों के किस किस प्रकार से परसेंटेज बढ़ते हैं, बच्चा अपनी टेंथ की परसेंटेज भूल करके कैसे बारहवीं में परसेंटेज बढ़ा सकता है। जैसे आप उधर देख रहे हैं एक ऋषिका निमोरिया नाम की बच्ची, देखो मेरी नजर पड़ रही है इसके ऊपर, पुत्र श्री पुत्री श्री राजेंद्र प्रसाद कल्याण नगर, इसका टेंथ में पचपन पॉइंट छह सात परसेंट है।
राजेंद्र प्रसाद।
बस कितने गजब की बात है कि उसने तीस पॉइंट नौ तीन यानी तीस पॉइंट तिरानवे परसेंट अंक बढ़ा करके छियासी पॉइंट छह ज़ीरो परसेंट बनाया। ये सब फोटोग्राफ्स इसलिए बच्चों के लिए लगवाए जाते हैं ताकि ये जो बच्चे पढ़ रहे हैं इनमें भी इनको देख करके मोटिवेशन आए। इसी में मैंने देखा है सर आपने ये जो लगा रखे हैं ये सब, ये किस लिए है?
ये डाउट काउंटर है सर, इन पे बच्चों की।
अच्छा, स्टूडेंट्स के लिए डाउट का।
हाँ
अच्छा, जैसे लिखा हुआ है biology, science, Hindi, social science, chemistry, maths, agriculture, English.
हाँ,
मैं बताना चाहूंगा कि बच्चे जब सुबह आते हैं तो लगभग आधे घंटे पहले स्टूडेंट्स यहाँ पहुंच जाते हैं, स्टाफ यहाँ पहुंच जाता है, बच्चा यहाँ पहुंच करके उनकी क्लासेस शुरू होती है उससे पहले उसने जब घर पर पढ़ाई की है तो उसको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम्स आ रही हो तो उन प्रॉब्लम्स के डाउट्स को क्लियर करने के लिए वो यहाँ जो टीचर्स बैठते हैं उनके पास में अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा सर वो लंच में भी तो फिर आ सकते हैं,
लंच में भी आते हैं, छुट्टी के बाद भी आते हैं,
छुट्टी में, लंच में और मॉर्निंग में थ्री टाइम्स जो है स्टूडेंट्स अपने डाउट्स जो है यहाँ से क्लियर कर सकते हैं और इसलिए बच्चों के लिए यहाँ डाउट काउंटर लगे हुए हैं। सर मैं देख रहा हूँ कि यहाँ आगे आज विचारणीय है, इसका मतलब ये पर डे का कुछ सुविचार बच्चों के लिए लिखा जाता है।
प्रतिदिन। हाँ, रोजाना कुछ ना कुछ अच्छे
निश्चय ही गुरु की आज्ञा अविचारणीय होती है, तो ये बच्चों के लिए सुविचार। इसी प्रकार मैं यहाँ पहले देख रहा हूँ कि उधर भी पीरियड अरेंजमेंट, हाँ मैं बता दूं, जैसे माना कोई टीचर एब्सेंट रह जाता है तो क्लासों में हमारे पास क्या टीचर एक्स्ट्रा रहते हैं, क्लास किसी भी वजह से खाली नहीं जाए।
सर्व अरेंजमेंट।
केमिस्ट्री के टीचर आज एब्सेंट है तो दूसरे केमिस्ट्री के टीचर वहां पहुंचे, फिजिक्स का टीचर एब्सेंट है तो दूसरे फिजिक्स के टीचर वहां पहुंचे, ऐसी व्यवस्था के लिए अरेंजमेंट यहाँ लगा दिया जाता है। सर अपन चाहेंगे कि अब क्लासें जो है वो एक बार आप विजिट करवाएं, तो हमारे यहाँ पेरेंट्स को बताना चाहूंगा और सर बताएंगे कि यहाँ जो है नीचे board की क्लासें हैं, सभी जो क्लासें हैं ये नीचे board की क्लासें जो ट्वेल्थ क्लासें यहाँ रन कर रही हैं।
हाँ, सभी board की क्लासें हैं यहाँ नीचे।
और यहाँ मैं देख रहा हूं कि twelfth C twelfth C class जो है
biology class है साइंस में।
क्लास चल रही है, इसमें बायोलॉजी amar singh sir जो है बायोलॉजी जो है पढ़ा रहे हैं। तो एक बार बैठे रहे बैठे रहे, बायोलॉजी की क्लास जो है वो रन कर रही है। नाम बताओ। निकिता। क्लास कौन सा आपका? Twelfth C biology. पढ़ाई में क्या समस्या है?
नहीं है। आपके डाउट्स अगर आपके सामने आते हैं तो उनको क्लियर करते हैं नहीं?
यस, लंच में या फिर प्रेयर से पहले।
कब कर लेते हो? मॉर्निंग में कर लेते हैं, लंच में आप अपने डाउट्स क्लियर कर लेते हैं। ये सर यहाँ biology class चल रही है और महेंद्र जी यहाँ बायोलॉजी, ये सॉरी अमर सिंह जी जो हैं बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं।
Amar Singh ji.
ये नोटिस board पर मेरी नजर गई है, घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा, अमृत महोत्सव। अच्छा, उस समय आप लोगों ने ये तैयार, किस बच्चे ने तैयार किया है ये? वेरी गुड, नाम क्या है बेटा, खड़े हो? तो पढ़ाई के साथ साथ पेंटिंग का भी शौक है ना, ड्राइंग का भी है। आप में से किस किस को ड्राइंग आती है बताइए? One two three four five, ऐसे संकोच करते हैं जैसे तो गड़बड़ हो ना। ये इसके बाद में सर ये क्लास है ट्वेल्थ जी, ट्वेल्थ जी का
शिवालिक श्रृंखला शिवालिक श्रृंखलाएं,
आर्ट की क्लास है,
आर्ट, ट्वेल्थ जी का मतलब आर्ट।
इन शिवालिक श्रृंखलाओं में दो
आर्ट,
इसमें हिंदी के सर जो है वो पढ़ा रहे हैं और हिंदी की
प्रकार की श्रृंखलाएं होती हैं।
हिंदी साहित्य,
क्लास इसमें चल रही है। हिंदी में हमारे नैनावत जी यहाँ पढ़ा रहे हैं।
दो प्रकार की श्रृंखलाएं होती हैं।
सिट डाउन बच्चे।
दो प्रकार की श्रृंखलाएं होती हैं, सरल श्रृंखलाएं और दूसरी होती है।
सर नैनावत जी, मैं एक मिनट बीच में आपको बोलना चाहूंगा। तो हिंदी में तो मैंने देखा है अक्सर कि किताबों से पढ़ाया जाता है, आप तो board यूज कर रहे हैं।
सर जो कठिन शब्द होते हैं उनको board के ऊपर नोट करना पड़ता है। बच्चों को कुछ मैटर क्लियर करने के लिए, जिस किताबों में कुछ कठिन शब्द होते हैं उनको क्लियर करने के लिए board.
हाँ, इसके साथ में अगर बच्चा माना board पर किसी चीज को देखता है तो ज्यादा याद होता होगा। आपको भी ऐसा होता होगा ना? अगर किसी बात को सुनते हैं और सुनने के साथ में अगर अच्छे से लिखा हुआ है तो फिर वो ज्यादा याद होता है, जल्दी याद होता है। तो हिंदी भी लिख करके, जैसे साइंस में लिख करके पढ़ाते हैं वैसा हिंदी और इंग्लिश में भी लिख कर पढ़ाते हैं। कोई समस्या है क्या आपको? आप में से बेटा नाम क्या है, खड़े हो? क्या नाम है, कहां से आते हो? कल्याणपुरा से। ये किसने तैयार किया है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नीरज भैया कौन है? नीरज भैया वेरी गुड, इंग्लिश लिटरेचर के हैं। Thank you, बहुत अच्छी ड्राइंग की है। उन उस बच्चे के लिए क्लैपिंग करें जो आपका साथी है, बहुत अच्छा। इसके बाद में हाँ
एग्रीकल्चर उसमें, एग्रीकल्चर उसमें
कोई नहीं, इसके बाद में room number five, room number five sir, principal sir, ये रूम नंबर फाइव जो है इसमें आ, कौन सी क्लास ट्वेल्थ है? उसमें भी ट्वेल्थ एग्रीकल्चर।
ट्वेल्थ एग्रीकल्चर।
मैं बताना चाहूंगा पेरेंट्स को कि हमारे यहाँ ट्वेल्थ क्लास जो इसमें एग्रीकल्चर, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में एग्रीकल्चर भी संचालित कर रखा है। और एग्रीकल्चर में यहाँ हिंदी में हमारे राजेंद्र जी पढ़ा रहे हैं और एग्रीकल्चर के जो बच्चे हैं ये देखो बड़े ध्यानपूर्वक पढ़ाई कर रहे हैं। और इसमें भी मैंने देखा कि ड्राइंग इन्होंने भी कर, ये ड्राइंग किसकी है बेटा, किसने तैयार की है?
ये ड्राइंग किसकी तैयार की हुई है तेरी? वेरी गुड, बहुत अच्छी ड्राइंग कर रखी है। सर अभी मैंने हिंदी में उधर भी देखा है, वो भी लिख करके पढ़ा रहे हैं, आप भी लिख करके पढ़ा रहे हो। लिखने का कुछ बेनिफिट है क्या बच्चों को?
लिखने का बेनिफिट ये है कि सबसे पहले हम किसी भी चैप्टर की कहानी बच्चों को बताते हैं, फिर लिख करके बताते हैं। लिखने से इनके यूं का यूं याद हो जाता है।
तो आपका मतलब है पहले जो चैप्टर आप पढ़ाएंगे उसका पूरा ब्रीफिंग जो है board के ऊपर कर देते हैं कि इस चैप्टर में क्या होने वाला है, ऐसा करते हैं तो उससे ज्यादा याद हो जाता है। मैंने सुना है साइंस के बच्चों के हिंदी इंग्लिश में नंबर कम आते हैं, ऐसा है ना? एग्रीकल्चर वालों के भी कम आते हैं।
नहीं, हमेशा ज़्यादा है इनके तो, हमेशा बढ़िया नंबर आते हैं एग्रीकल्चर
हा? आपके ज्यादा आते हैं, आपके साथियों के नंबर ज्यादा आए हैं। रीजन क्या है? समझ में आ जाता है, यही याद हो जाता है। बहुत अच्छा, thank you. इसके बाद में फिर आ, मैं देख रहा हूं sir आ, room number six है, वहां तो हम चाहेंगे कि इधर से डबल गेट है, इधर से एंट्री करें।
math, twelfth math, double gate. चलो
और ये कौन सा सेक्शन है? Twelfth twelfth B math का सेक्शन है।
B math
और ट्वेल्थ मैथ में हमारे यहाँ मैथ में भवानी जी क्लास ले रहे हैं। ये ट्वेल्थ मैथ का क्लास है। सर यहाँ मैथ जो है वो पढ़ा रहे हैं रेगुलर। सर मैं थोड़ा सा जानना चाहूंगा कि इस समय अपना कोर्स लगभग कितना हो गया?
सर लगभग कोर्स अभी सिक्सटी परसेंट प्लस हो चुका है, सिक्सटी टू सेवेंटी।
सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट हो चुका है, लगभग सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट, मतलब आप लगभग लगभग अक्टूबर में कोर्स करवा देंगे।
ओके बिल्कुल सर।
लगभग अक्टूबर या दस नवंबर तक कोर्स हो जाते हैं, जिससे बच्चों को रिवीजन का टाइम मिल जाए। ऐसा हो जाएगा। टेस्ट देते हैं आप लोग, फिर जैसे ही आप लोगों का कोर्स कंप्लीट हो जाता है उसके बाद मंथली जो टेस्ट शुरू होते हैं, एक सिस्टम जो आप लोगों का बनाया जाता है, उसके बाद में प्री बोर्ड्स जो है अपने वो शुरू हो जाते हैं। ये पेंटिंग किसने तैयार की है? मैं देख रहा हूं हर रूम में पेंटिंग्स है। ये किसकी है? कौन है? Very good very good. नाम क्या है बेटा?
खड़ा,
देखो पढ़ाई के साथ साथ में आप सब भी ध्यान दें, आपके अंदर अगर एक्स्ट्रा क्वालिटी पेंटिंग की है, डांसिंग की है, स्पोर्ट्स की है, तो जरूरी है कि आप लोग भी उस एक्टिविटीज को करें। बहुत अच्छा, thank you sir. Sir इसके बाद में मैं देख रहा हूं रूम नंबर सात, इसमें आपके ट्वेल्थ डी यानी में बायोलॉजी का दूसरा सेक्शन है, बारहवीं का इसमें सर दूसरा सेक्शन है, ये बायोलॉजी है।
बारह डी बायोलॉजी, बायोलॉजी बायोलॉजी दूसरा सेक्शन।
और बायोलॉजी में यहाँ हमारे फिजिक्स में विनोद जी बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं, यानी सॉरी फिजिक्स पढ़ा रहे हैं। ये बायोलॉजी का दूसरा सेक्शन है, बच्चे और बच्चियां हैं। सर आ, मैं जानना चाहूंगा विनोद जी, एक मिनट आपको थोड़ा सा कष्ट देंगे। आ, फिजिक्स जो है, मैंने सुना बायोलॉजी के ना, मैंने सुना है कि बायोलॉजी के बच्चों को फिजिक्स से डर लगता है, आपको भी लगता है क्या ऐसा?
जी। जी।
क्यों? मैंने तो सुना है जहां भी जैसे माना कोई नीट का बच्चा होता है, आई I T को, वो फिजिक्स के लिए कहता है, फिजिक्स में बड़ी प्रॉब्लम आती है। आपको फिजिक्स में समस्या नहीं आती है? कारण फिजिक्स में जो सर पढ़ाते हैं वो ऐसा क्या है कि दूसरों की तुलना में आपको ज्यादा समझ में आ जाता है? अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत अच्छा सर। एक्चुअली मैंने इसलिए मालूम किया है कि बच्चे जो होते हैं वो फिजिक्स से घबराते हैं,
जी सर, बिल्कुल सर, ऐसी कोई बात नहीं। यहाँ पे हम प्रत्येक जो उनकी जो समस्या होती है न्यूमेरिकल्स को हम सोल्व करवाते हैं और प्रत्येक जो टॉपिक है बिल्कुल डीपली से बच्चों को समझाते हैं और बताते हैं ताकि बच्चे आराम से हर टॉपिक को समझ सकें।
फिर भी डाउट्स आए तो,
फिर भी हम क्लास में सोल्व करवाते हैं।
और उसके अलावा माना क्लास में सब बच्चों के साथ में नहीं हो पाई वो डाउट्स क्लियर, तो उसके लिए
तो वहाँ जो डाउट काउंटर है वहाँ हम उनको बैठ करके वहाँ के सॉल्यूशन करवाते हैं।
मॉर्निंग में और लंच में जाते हैं सर के पास, तो बच्चों को जो डाउट्स आते हैं मैं बताना चाहूंगा कि वो जो डाउट्स हैं वो यदि माना क्लास में सॉल्व नहीं होते हैं तो फिर डाउट काउंटर्स जो बने हुए हैं उन डाउट काउंटर्स के लिए व्यवस्था कर रखी है। डाउट काउंटर के ऊपर लंच में या मॉर्निंग में बच्चे इसको कर लेते हैं। इसके बाद में फिर हम पहुंच रहे हैं ट्वेल्थ ए, ये भी मैथ का सेक्शन है।
Twelfth A math.
इसमें मैथ के बच्चे बैठे, मैथ के भी दो सेक्शन है, ट्वेल्थ ए ट्वेल्थ भी बायोलॉजी के सेक्शन है। ये ट्वेल्थ मैथ का ए सेक्शन है और मैंने सुना है कि ये सबसे अच्छा सेक्शन है। ऐसा है? आप सब अपने आप को सबसे अच्छा कैसे मानते हैं बताओ? रैंक में आप लोग आते हैं? चलो आप, चलो मैं आया हूं तो बताइए आपको किसी सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम है? खड़ी हो बेटा, नाम बताओ।
Anushka Rathore.
Anushka Rathore. लगभग सिलेबस कितना परसेंट हो गया?
Sir thirty forty percent हो गया।
कौन से सब्जेक्ट में?
ऑल सब्जेक्ट हिंदी इंग्लिश का ज़्यादा हो गया।
हिंदी इंग्लिश का फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हो गया है। आपको लगता है कि कोर्स पंद्रह नवंबर तक कंप्लीट हो जाएगा, फिर उसके बाद में क्या करोगे?
रिवीजन।
उसके बाद रिवीजन करोगे या स्कूल की छुट्टी करोगे?
नहीं सर, रिवीजन करेंगे।
नहीं, रिवीजन करेंगे। Thank you. अच्छा पढ़े, मस्त होके पढ़े। अब ये room number nine है जिसमें टेंथ क्लास जो है वो बैठी हुई है, टेंथ ए सेक्शन है और इसमें मैथ के जो सर हैं भीम सिंह जी वो पढ़ा रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, और बच्चे बड़े ध्यान से पढ़ाई कर रहे हैं।
Tenth A A section,
सर एक मिनट, मैं भीम सिंह जी मैं आपको बीच में डिस्टर्ब कर रहा था। आ, बच्चे ये टेंथ क्लास है, अब तक जो हमने विजिट किए हैं वो सभी ट्वेल्थ class थी, अभी ये board की टेंथ क्लास है, टेंथ का ए सेक्शन है।
twelfth A सेक्शन.
नाम क्या है बेटा? खड़े हो, क्या नाम बताया? पूजा। टेंथ में आपके मैथ के सर पढ़ाते हैं, इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, सभी सब्जेक्ट में सब टीचर पढ़ाते हैं। पहले तो ये बताओ सभी कैसा पढ़ाते हैं, कोई प्रॉब्लम? कितने परसेंट सिलेबस हो गया लगभग?
सेवेंटी परसेंट है, लगभग सेवेंटी परसेंट सिलेबस हो गया। इसका मतलब लगभग अक्टूबर लास्ट या नवंबर तक आप फ्री हो जाएंगे। किसी सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। Thank you बेटा, बैठो। आगे आए तो सर आप मैथ के लिए बताएंगे, मैथ में आपको क्या लगता है आपके कितने ऐसे बच्चे हैं जो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाने के चांसेस हैं?
लगभग टेन प्लस बच्चे हैं।
टेन प्लस। उसका आपने आइडिया कैसे लगाया?
इनके बार बार टेस्ट होते हैं और टेस्ट के आधार पर रिपोर्ट आ जाती है इनकी। मंथली टेस्ट हो रहे हैं, वीकली टेस्ट होते हैं इनके,
उस टेस्ट के आधार पे आपको लग रहा है कि लगभग टेन स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो जो hundred out of hundred maths में ला सकते हैं।
प्लस ही हो जाएंगे, टेन प्लस बच्चे आएंगे।
Thank you. इसके बाद में है ये
टेंथ भी
टेंथ बी, टेंथ का दूसरा सेक्शन है हमारा, और इस सेक्शन में इंग्लिश सर पढ़ा रहे हैं। कोई नहीं, बैठो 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 आप, वेरी गुड। ये टेंथ बी सेक्शन है। किसी सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम है? Thank you
किताब में
सर. ये सर ने जो अभी विजिट करवाई है, ये भी board की क्लासें थी, और board की क्लासों में टेंथ और ट्वेल्थ की क्लासें, कुछ board की कक्षाएं अभी ऊपर भी संचालित हैं, जिसमें ट्वेल्थ बायोलॉजी ये ग्राउंड फ्लोर है।
ये ग्राउंड फ्लोर है। हाँ,
ग्राउंड फ्लोर में ये हमारे मतलब टेन जो रूम है इनमें टेंथ और ट्वेल्थ की क्लासें चल रही है। इसके अलावा कुछ टेंथ और ट्वेल्थ के कुछ सेक्शन ऊपर भी रन करते हैं। हम चाहेंगे कि हम ऊपर चलें और कुछ क्लासें और विजिट करें। ये जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया था, प्रिंसिपल सर ने आपको नोटिस में डाला था कि ये जो जीना है ये केवल और केवल बॉयज के लिए और जेंट्स स्टाफ जो है उसके लिए है। गर्ल्स जो है उसका ये जीना नहीं है। गर्ल्स के लिए उधर दूसरी साइड से जीना है, इधर से बॉयज का आना जाना होता है। और इसके जस्ट बाद में जैसे कि हम अब पहुंच रहे हैं फर्स्ट फ्लोर पर, इस फर्स्ट फ्लोर पर रूम नंबर ट्वेल्व से रूम नंबर इक्कीस तक, रूम नंबर ट्वेल्व से रूम नंबर इक्कीस तक यहाँ है।
बारह इक्कीस तक,
और इसमें जो क्लासें हैं, जैसे ये जो क्लास चल रही है ये ट्वेल्थ बायो जो है उसका तीसरा जो सेक्शन है ट्वेल्थ बायो का है, ये यहाँ संचालित है।
बारह बायो, तीसरा सेक्शन।
इसमें केमिस्ट्री जो है वो सर पढ़ा रहे हैं। इसके आगे फिर जो सेक्शन है, जो आगे जो सेक्शन है फिर टेंथ का है। और ये जो टेंथ का सेक्शन है टेंथ सी क्लास है, जिसमें एस एस जो है, मैं एक बार चाहूंगा कि इस क्लास के अंदर जाऊं क्योंकि मुझे लग रहा है नोटिस board और कुछ सूचनाएं इसमें अच्छी हैं। ये सेक्शन टेंथ कौन सा है बेटा? टेंथ सी। किस सब्जेक्ट में कुछ प्रॉब्लम है किसी में? ये नोटिस board किसने तैयार किया, किस किसने तैयार किया है?
आप सबने? एक बार मैं चाहूंगा, देखो ये नोटिस board जो है सर आप साइड में आए, नोटिस board पे अलग अलग ड्राइंग्स जो है वो बच्चों ने तैयार करके और इतना सुंदर नोटिस board कर रखा है। तो मैं चाहूंगा कि बच्चों को भी बताना चाहूंगा और पेरेंट्स को भी कि पढ़ाई के साथ साथ में एक्स्ट्रा एक्टिविटीज भी बच्चों को करनी चाहिए। जैसे उसमें ड्राइंग आ गई, पेंटिंग आ गई, तो बच्चा केवल और केवल वो रट करके परसेंटेज के लिए विचार नहीं करे सर। तो ये मैंने देखे कि नोटिस board जो है आप सब जगह बहुत अच्छे से तैयार करवा करके लगवाते हैं और खुद बच्चे उसको तैयार करते हैं।
बच्चे तैयार करते हैं।
इसके बाद में ये रूम नंबर फोर्टीन है जिसमें एक्स्ट्रा क्लास चलती है। ये हमारे नाइन्थ बी सेक्शन है, नाइन्थ बी सेक्शन है और ninth B fifteen number room में चलता है। इसी प्रकार आगे जैसे हम चलेंगे तो ये जो सेक्शन है ये इलेवेंथ शुरू हो गया है।
ग्यारहवीं
ये इलेवेंथ बी, ये इलेवेंथ बी बायोलॉजी है। महेंद्र जी एक मिनट, एक मिनट महेंद्र जी हम आना चाहेंगे। हाँ इलेवेंथ, सिट डाउन बेटा, sit down sit down sit down sit down, very good very good very good. ये इलेवेंथ का नॉर्मल बैच है या फाउंडेशन बैच?
यस सर, sir फाउंडेशन बैच अलग से हमारा, ये नॉर्मल बैच है।
नहीं, नॉर्मल।
बेटा आप बताइए, हाँ नाम बताओ, शाबाश खड़े हो। कैसी होती पढ़ाई? पढ़ाई अच्छी होती है, बढ़िया पढ़ाते हैं? किसी सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम? बैठो। क्लास मॉनिटर कौन है? क्लास मॉनिटर खड़े हो, शाबाश।
इधर क्लास मॉनिटर होगा ना कोई
बताओ बेटा आपकी क्लास की क्या प्रॉब्लम है? कुछ भी नहीं है। आपका रोल क्या क्या है स्कूल में बताइए, आप क्या क्या अपने टीचर्स के लिए, आपके साथियों के लिए क्या क्या हेल्प करते हैं?
सर टीचर सब बढ़िया पढ़ाते हैं, बच्चे भी कभी प्रॉब्लम नहीं करते हैं।
अगर आपके साथियों के सामने कोई प्रॉब्लम हो तो
साथ सामने भी कोई प्रॉब्लम हो तो टीचर्स हमारे साथ होते हैं।
आपके टीचर्स आपके साथ होते हैं, आप उनकी सूचनाएं नीचे भेज देते हैं, उसका सॉल्यूशन हो जाए। Thank you, अच्छा पढ़े। इसके बाद में फिर इलेवेंथ एफ, ये आर्ट का सेक्शन है और इसमें इलेवेंथ आर्ट के जो बच्चे हैं वो पढ़ाई कर रहे हैं।
आर्ट,
मैं चाहूंगा कि इसको बैक से इस सेक्शन को भी थोड़ा सा दिखाया जाए। ये सत्रह नंबर कमरा है जिसमें ट्वेल्थ सॉरी इलेवेंथ, यहां से मैं चाहूंगा कि एक बार आप साइट विजिट करवाएं।
थोड़ा सा और
ये इलेवेंथ आर्ट है जिसमें ज्योग्राफी जो है, ज्योग्राफी का पीरियड इसमें चल रहा है। और सर एक चीज मैंने देखा प्रिंसिपल साहब, आपके यहाँ जो टीचर्स हैं, अपने यहाँ जो टीचर्स हैं, ज्यादातर टीचर्स जो है वो board जो है इसको बहुत यूज कर रहे हैं। इसका रीजन क्या है?
रीजन बच्चों को बहुत अच्छा समझ में आए, बच्चे उसको अच्छे से
हाँ, वरना मैंने अक्सर देखा है कि जैसे हिंदी हो गया, संस्कृत हो गया, एस एस हो गया, बुक लेकर के और उस बुक से क्या है टीचर पढ़ाते रहते हैं। ये कौन सा क्लास है?
सर board से तो क्या है बच्चे देखते रहते हैं।
ये है ट्वेल्थ बायो, वो eleventh bio sorry,
Eleventh biology, ये हमें इलेवेंथ बायोलॉजी का सेक्शन है, इसमें भी बच्चे पढ़ रहे हैं। इसमें फिजिक्स का पीरियड चल रहा है।
physics का,
मैं चाहूंगा कि एक बार इस क्लास को भी विजिट करें। इसके बाद में मैं देख रहा हूं सामने इलेवेंथ ई लिखा हुआ है, इलेवेंथ एग्रीकल्चर।
एग्रीकल्चर,
ये इलेवेंथ बायोलॉजी का जो सेक्शन है,
बायोलॉजी का दूसरा सेक्शन,
बच्चे बड़े ध्यान से पढ़ रहे हैं। Sit down. और ये फिजिक्स जो है हमारे जितेंद्र जी फिजिक्स पढ़ा रहे हैं। बेटा इलेवेंथ क्लास में आप लोगों ने साइंस ली है, लिए ना? टेंथ तक सब एक साथ पढ़ते हैं, उसके बाद में कुछ आर्ट लेते हैं, कुछ बच्चे मैथ लेते हैं, कुछ बच्चे एग्रीकल्चर लेते हैं। आपने ये साइंस जो चूज किया है ये क्यों किया पता है? हैं? क्यों? डॉक्टर बनना है। क्या बनना है? सब डॉक्टर बनोगे, उसके अकॉर्डिंग तैयारी करते हो, टीचर्स उसके अकॉर्डिंग पढ़ाते हैं। Thank you, thank you. ये eleventh art, eleventh agriculture, जैसे मैंने बताया कि एग्रीकल्चर जो है अपने यहाँ एग्रीकल्चर में इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही सेक्शन जो है उनमें एग्रीकल्चर जो है वो संचालित है।
agriculture, agriculture
ये इलेवेंथ एग्रीकल्चर का है। यहीं से आप चाहें तो एक बार देख सकते हैं कि इसमें इंग्लिश जो है, थोड़ा सा इसमें राउंड ले लें, इंग्लिश जो है वो टीचर पढ़ा रहे हैं।
देश राज्य,
ये यहीं से आप दिखा दें, ये हमारा इक्कीस नंबर है।
मैथ का है, ग्यारह मैथ।
इसमें इलेवेंथ मैथ का नॉर्मल जो बैच है वो बच्चे इसमें पढ़ रहे हैं और मैडम जो है हिंदी पढ़ा रही है। फिर से वही काम कि लिख करके पढ़ाने वाली जो आदत है वो हमारे सभी टीचर्स में है, ताकि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए, बच्चे उसका अधिक से अधिक समझ सकें।
हाँ,
ये वाली जो प्रक्रिया रेगुलर है।
बच्चों का ध्यान पूरा केंद्रित रहे, इसके लिए board को यूज करना बहुत जरूरी है।
ये अपना सेकंड फ्लोर जो है वो शुरू हो चुका है, द्वितीय तल। ये फर्स्ट फ्लोर था, इसके बाद में सेकंड फ्लोर जो इससे ऊपर है, वहां मैं बता दूं कि आरसीआई की ओर से विद्यार्थियों को समस्याएं नहीं आई।
सेकंड
आज बहुत जरूरी हो गया है कि बच्चा आगे चल करके फाउंडेशन क्लासेस ज्वाइन करेगा, क्योंकि बच्चे को कंपटीशन देना है। और हमने इस प्रकार से एक सेटअप तैयार कर दिया है कि कक्षा ग्यारहवीं से ही बच्चों को आगे किसी भी कंपटीशन में जाएं, चाहे वो डिफेंस के क्षेत्र में जाएं, चाहे सर वो नीट के क्षेत्र में जाएं, चाहे वो आई I T J E E जो है उसके लिए जाएं, उसके लिए पूरा प्रोसेस जो है हमने तैयार कर दिया है और उसके अकॉर्डिंग बैचेज जो है वो शुरू कर दिए हैं।
ए, ए,
फाउंडेशन के जो बैच है वो सेपरेट इस फ्लोर पर जो है चलते हैं। उसके लिए यहाँ डाउट काउंटर्स लगे हुए हैं। बच्चों के लिए आई I T और नीट जो है उसके बैचेज के अकॉर्डिंग स्टडी मटेरियल जो है सेपरेट हमने तैयार कर रखे हैं। उनके लिए डी पी पी जो है वो तैयार करवा रखी है। उनके लिए विभिन्न प्रकार के जो मैटर अलग अलग कोचिंग से, अलग अलग बुक्स से लेकर के उसको तैयार कर रखा है। जैसा कि मैं आप सबको बता रहा था कि आज कंपटीशन का दौर है, बच्चे साइंस के नाम पर शहर की तरफ भग रहे हैं। विद्यार्थियों को शहर में जाकर के विभिन्न प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए हमने बेस्ट फैकल्टी के साथ इसी साल से आरसीआई में कक्षा ग्यारहवीं से फाउंडेशन की क्लासेस शुरू की हैं। उस फाउंडेशन क्लासेस में वो सभी विद्यार्थी एडमिशन लेते हैं जो नीट की तैयारी करना चाहते हैं, आई I T, J E E या फिर एन डी ए की तैयारी करना चाहते हैं।
और
उन सब बच्चों का सेपरेट बैच जो है इसमें चलता है और इसके लिए बहुत ही अच्छे तरीके से स्टडी मटेरियल देकर के बच्चों को इसकी तैयारी करवाई जा रही है, एक ही टारगेट के साथ कि कक्षा बारहवीं का जब रिजल्ट आए तो कक्षा बारहवीं के साथ में बानसूर क्षेत्र से ही विद्यार्थियों का आई I T NEET में चयन हो और इन बच्चों का जो पैसा वेस्ट होता है, समय वेस्ट होता है और बच्चों के कहीं ना कहीं डाइवर्ट होने के जो चांसेस हैं वो खत्म हो जाएं।
सेवन सिस्टम
तो मैं ये वादा करता हूं पेरेंट्स से कि आने वाला जो भविष्य होगा, आने वाला जो समय होगा, उसमें किसी भी बानसूर के बच्चे को बाहर किसी भी शहर में नीट आई I T के लिए जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
और ये
इस विश्वास के साथ मैं सेक्शन में आपको लेकर के चलता हूँ। ये सेक्शन है फाउंडेशन बैच, जिसमें बायोलॉजी की क्लास चल रही है और ये सभी बच्चे जो हैं फाउंडेशन के लिए यहाँ बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं और इन सब के पास में स्टडी मटेरियल जो है, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि ये जो स्टडी मटेरियल है इन बच्चों के लिए तैयार करवा रखा है।
ये अपना टीचर सिस्टम लग
ये जो स्टडी मटेरियल है इसमें सर आप बताएंगे इसमें जो मैटर है, आप जैसे पढ़ा रहे हैं तो किस लेवल का मैटर है?
सर मैं बताना चाहूँगा कि इसके अंदर जो मेटल होता है, जो एन सी ई आर टी बेस होता है, प्लस इससे भी स्टैंडर्ड बहुत अप है, जो जिसमें बहुत सारे डीपीपी दी गई है और जो क्वेश्चन सॉल्व कराए जाते हैं बच्चों को, और एक्स्ट्रा बहुत सारे क्वेश्चन है कि प्रत्येक चैप्टर के पीछे पाँच से छह सौ क्वेश्चन के लगभग इसमें दिए गए हैं। तो सर बहुत बच्चे जो प्रॉब्लम्स आती हैं, डाउट्स आते हैं, उनके लिए हमारे डाउट काउंटर बने हुए हैं, वहाँ पर सॉल्व भी की जाता है।
बहुत अच्छा, मैं देख रहा हूं सर, फिजिक्स है, फिजिक्स है, बायोलॉजी है। क्या बेटा इस प्रकार से सभी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल आपको मिलता है? इस बार से आपके फाउंडेशन का जो बैच शुरू किया, पहले आप लोगों ने एक नॉर्मल क्लास ज्वाइन की थी, की थी या नहीं? उस नॉर्मल क्लास के बाद में आप लोगों को ये फाउंडेशन जो है इसका बैच दिया गया, इसका स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवाया गया। तो आप मुझे ये बताएंगे, यहां जैसे बेटा नाम क्या है, खड़े हो,
खड़े हो बेटा।
नाम बताओ।
आरती मीणा।
आरती मीणा। मुझे बताएं, पहले आपका नॉर्मल बैच था और अब आप आ गए फाउंडेशन बैच में, डिफरेंट क्या है, अंतर क्या है? काफी डिफरेंट। आप क्या कहना चाहेंगे कि डिफरेंट का मतलब इसमें डाउट्स ज्यादा करवाते हैं या आप प्रॉब्लम्स ज्यादा निकालते हैं, किस प्रकार से अंतर नजर आ रहा है?
वहाँ पे तो यहाँ पे डीपली से पढ़ाया जा रहा है, हर चीज़ एक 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 चीज़ को कंसेप्ट किया जा रहा है।
यहाँ डीपली से एक एक चीज पढ़ाते हैं और फिर भी डाउट रह जाए तो फिर कहां सोल्व करते हैं?
डाउट काउंटर
डाउट काउंटर पर सिट डाउन। मतलब आप सब बताएं बेटा, आपने नॉर्मल बैच पहले लिया था, बाद में आपने फाउंडेशन का बैच ज्वाइन किया, आप दोनों में कितना अंतर महसूस करते हैं? आपको लगता है कि आपका ग्यारहवीं के बाद और बारहवीं के बाद में सिलेक्शन हो जाएगा? सभी सिलेक्शन दे देंगे? इसके लिए आप मुझे बताएं, घर पर जाकर के कितना टाइम आप लोग अपने जो प्रॉब्लम्स हैं, डाउट्स हैं, उनको निकालते हो? छह से सात घंटे आप डाउट्स निकाल रहे हैं। किसी सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम? केमिस्ट्री में कितने सर पढ़ाते हैं? फिजिक्स में, बायोलॉजी, किसी सब्जेक्ट में कोई समस्या नहीं है? वेरी गुड, आप अच्छी मेहनत करें। मैं चाहता हूं कि बारहवीं के साथ में आपका सिलेक्शन हो और बारहवीं के साथ में ही आप लोग जो टारगेट लेकर के फाउंडेशन बैच ज्वाइन किए हो, फाउंडेशन में आपका सार्थकता कब सिद्ध होगी? जब आपका क्या हो जाए? सिलेक्शन। कॉन्ग्रेचुलेशन। ये फाउंडेशन बैच था। इसके बाद में मैं आपको बताना चाहूंगा कि अलग अलग जो छोटी क्लासेज जो है हमारे सेवन्थ, एट्थ, सिक्स्थ जो है, जैसे ये जो क्लास है इसमें सेवन्थ ए क्लास जो है यहाँ चल रही है। सेवन्थ ए के बाद में इसके बाद में जैसे हम चलेंगे तो आगे ट्वेंटी टू जो रूम नंबर है इसमें सिक्स्थ ए क्लास जो है वो इसमें चल रही है। ये सिक्स्थ ए क्लास है। ये फिर इसमें नाइन्थ ए सेक्शन है जहां साइंस एल सी जी पढ़ा रहे हैं। ये क्लास भी रेगुलर इसमें चल रही है। सिट डाउन बेटा, सिट डाउन, सिट डाउन। कैसे हैं आप सब? कोई समस्या है? सच बताना, ये सब डेकोरेशन जो आप लोग करते रहते हो, आप लोगों ने डेकोरेशन कर रखा है क्लासरूम को हमेशा ऐसा रखते हो, कौन कौन करते हैं आप में से? One two three four five six, पूरी क्लास ही करती।
सभी कर लेते हैं तो
क्लैपिंग क्लैपिंग, मैंने तो सोचा एक दो बच्चे करते होंगे, पूरी क्लास करती है। एक्स्ट्रा एक्टिविटीज करनी चाहिए अपने को। इसी प्रकार मैं बता दूं आपको, यहाँ जो ये फ्लोर है ये सेकंड फ्लोर है। इस सेकंड फ्लोर में इसी प्रकार से क्लासरूम जो है चारों तरफ सभी क्लासें यहाँ संचालित है सभी बच्चों के लिए। जैसे इस फ्लोर के जो बच्चे हैं इनके लिए पानी की और टॉयलेट्स की फैसिलिटीज इस फ्लोर पर है। इसी प्रकार जैसे सेकंड फ्लोर पर जाएंगे तो सेकंड फ्लोर में भी वहां पानी और टॉयलेट की फैसिलिटीज वहां है। ऐसे ग्राउंड फ्लोर पर है। मैं जो आपको बता रहा था कि हमारे यहाँ बच्चे जो हैं उनमें लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए सेपरेट जो है आने जाने की व्यवस्था कर रखी है।
अलग से व्यवस्था
मैं दिखाना चाहूंगा कि जैसे हम उधर से आए थे वो बच्चों के लिए थी, यानी लड़कों के लिए वो फैसिलिटीज थी। जैसे मैं बता रहा था कि एट्थ बी क्लास इधर चलती है, सिक्स्थ बी क्लास यहाँ चल रही है, उसके आगे एट्थ फिर क्लास चल रही है। ऐसे चारों तरफ जो क्लासें हैं वो संचालित हैं।
अट्ठाईस नंबर मल्टीपर्पज हॉल है।
एक मैं हाँ एक मैं चाहूंगा कि एक बार पेरेंट्स से और आप सबसे कि एक मल्टीपर्पज हॉल बना रखा है, बच्चों को किसी भी प्रकार की देखो प्रॉब्लम्स आती हैं, कोई मोटिवेशन देना होता है तो एक बार मैं चाहूंगा कि आप मेरे साथ आए। ये जो क्लासें चल रही हैं ये सब क्लासें जैसे छब्बीस नंबर है, इसमें क्लास है सत्ताईस है, इसमें एट्थ ए जो क्लास है वो संचालित है और एट्थ ए में मैडम पढ़ा रही है। बहुत ही आ, मैं चाहूंगा पीछे से एक बार इस क्लासरूम को भी दिखाया जाए। ये एक बार से मैं चाहूंगा कि आप ये एट्थ ए ये एट्थ ए का सेक्शन है और छोटे बच्चे जो होते हैं वो मैट पर बैठकर आराम से रिलैक्स होकर के अपनी पढ़ाई करते हैं। और इसी प्रकार से पूरा जो कार्य है, पूरा अपना क्लासरूम को साफ सफाई से रखना, अच्छे से पढ़ने का काम करना, व्यवस्थित क्लासरूम में रहना, ये बच्चों ने सेल्फ अपने आप ही कर रखा है। इसके लिए हमारी तरफ से कुछ नहीं, बच्चों का खुद का मोटिवेशन है, खुद बच्चे आराम से अनुशासित तरीके से पढ़ाई करते हैं। मैं बताना चाहूँगा कि कई बार बच्चों को मोटिवेट करने के लिए, दो तीन क्लासों को मोटिवेट करने के लिए, board के सभी बच्चों को एक साथ बैठाकर मोटिवेट करने के लिए, शुरू में जब बच्चे सब्जेक्ट चूज करते हैं, किस बच्चे को बायोलॉजी चूज करना है, किस बच्चे को मैथ चूज करना है, क्यों चूज करना है, इससे रिलेटेड यानी कैरियर से संबंधित बातें बताने के लिए और बच्चों को किस प्रकार से कोई प्रॉब्लम्स आती हैं तो उनको सोल्व करने के लिए यहाँ हमने इस एच ब्लॉक का ये कॉन्फ्रेंस हॉल दे रखा है। इस हॉल में बच्चों को हम बुलवाते हैं, सभी बच्चे यहाँ बैठते हैं, उन बच्चों को हम मोटिवेट करते हैं। विभिन्न मोटिवेटर्स यहाँ आते हैं। अगर पूरी संख्या में इन बच्चों को लेना होता है तो उसके लिए हमारे पास नीचे एक अलग से मीटिंग हॉल बना हुआ है बड़ा, लेकिन ये दो क्लास तीन क्लास या board के बच्चों को एक साथ मोटिवेट करना हो तो उसके लिए ये रूम हमने तैयार कर रखा है, जिसका साइज लगभग एक हज़ार वर्ग फीट का है। और इस हॉल के माध्यम से बच्चे जो हैं उनको हम बीच बीच में मोटिवेट करते रहते हैं, जिससे बच्चों को किसी प्रकार की कोई भी डाउट्स हो, कोई प्रॉब्लम्स हो तो यहाँ उनको बुलवा करके सोल्व करते हैं। जैसा मैं आप सबको बता रहा था कि यहाँ बॉयज और गर्ल्स के लिए सेपरेट सेपरेट जो फैसिलिटीज है वो कर रखी है। अब वो आने जाने से संबंधित जो फैसिलिटीज है, ये जो जीना ये केवल गर्ल्स के लिए यूज होता है, उधर जो जिससे हम आए थे वो बॉयज के लिए है। ये जो जीना है और इसी के साथ में ये रैंप पर जाकर के खुलेगा। ये पूरी जो इस साइड की जो फैसिलिटीज है वो सर मैं बता दूं आपको कि वो कंप्लीट जो फैसिलिटी जो गर्ल्स के लिए है, जो सेपरेट है, इधर से बॉयज जो है इनका आना जाना नहीं है। और यही जो जीना है जाकर के रैंप जो है इधर से गर्ल्स, जिन गर्ल्स को नीचे जाना होता है वो इसी से नीचे चले जाते हैं, बाकी जो गर्ल्स हैं वो यहीं से इन दोनों फ्लोर से, हाँ हमारे सेकंड फ्लोर और ये फर्स्ट फ्लोर की जो भी गर्ल्स होती हैं इसी में ज़्यादातर जैसे टेंथ इलेवंथ और नाइन्थ की जो गर्ल्स होती हैं वो अधिकतर गर्ल्स जो हैं उनका जाना इस रैंप से होता है। ये गर्ल्स के लिए सेपरेट इधर से फैसिलिटी जो आने जाने के लिए कर रखी है। इधर से जो है गर्ल्स आती हैं, उनका आना जाना लंच में सब कार्य जो होता है वो बच्चों का इधर से ही होता है। और ये मैं यहीं से आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि इधर से गर्ल्स का आना जाना, यहीं उनके लिए पानी की, और इधर सेपरेट टॉयलेट्स जो है, टॉयलेट्स की फैसिलिटी जो है गर्ल्स के लिए, ये पूरा जो एरिया वो गर्ल्स का है, उधर जो पूरा एरिया रहेगा वो पूरा बॉयज का है। तो इस प्रकार से टोटल फैसिलिटीज जो है गर्ल्स और बॉयज के लिए हमने सेपरेट कर रखी है। अब मैं पेरेंट्स और बच्चों की सुविधाओं के लिए बताना चाहूँगा कि फीस का जो काउंटर है, स्कूल का जो मेन गेट है ब्लॉक एच के पास में, इस मेन गेट के बिल्कुल पास में यहाँ ये ऑफिस बना हुआ है। इस ऑफिस में अकाउंटेंट बैठते हैं। इस ऑफिस में गाड़ियों का पास से रिलेटेड काम, फीस से संबंधित काम, गाड़ियों से रिलेटेड अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम्स आती हैं तो उससे संबंधित टोटल कार्य जो है वो इस ऑफिस में मेन गेट के पास में ही किया जाता है, जिससे पेरेंट्स को किसी प्रकार की कोई असुविधाएं नहीं हो। इसी के साथ में फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो यहाँ गार्ड साहब जो है मेन गेट के ऊपर एंट्री करते हैं। यदि किसी बच्चे को छुट्टी लेकर के जानी है तो गेट पास बनता है, वो गेट पास गार्ड साहब के पास में जमा हो जाता है, उसी के अकॉर्डिंग गाड़ियों में उसकी इन्फॉर्मेशन चली जाती है। कहने का मतलब है कि एक सिस्टम जो है वो सिस्टमेटिक हमने सेट कर रखा है, उसी के अकॉर्डिंग, जिससे पेरेंट्स को किसी प्रकार की कोई असुविधाएं नहीं हो। अब मैं सर थोड़ा सा पेरेंट्स को रिजल्ट्स के बारे में बताना चाहेंगे कि रिजल्ट जो है उसके बारे में भी पेरेंट्स जो उनको इन्फॉर्मेशन रहे। मैं आप सबकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि जब से आरसीआई जो है इसकी स्थापना हुई है तब से बानसूर में रिजल्ट के नाम पर आरसीआई ने अपना अलग ही एक पहचान क्षेत्र के बच्चों को दिलवाई है। मैं बता दूं कि सत्तर दो हज़ार तेरह से जब शुरुआत हुई, सत्तर दो हज़ार तेरह जो फर्स्ट रिजल्ट आया उस समय से स्टेट मेरिट, जिला मेरिट, एग्रीकल्चर में rajasthan टॉपर, पीसीएम में निन्यानवे पॉइंट छह छह परसेंट के साथ में rajasthan टॉपर, इस प्रकार के प्रतिवर्ष बच्चों के जो रिजल्ट्स जो हैं वो आरसीआई की तरफ से आते रहे हैं। उसी श्रृंखला में मैं बताना चाहूँगा कि जस्ट इसी रिजल्ट की जैसे हम बात करना चाहेंगे उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको थोड़ा सा रिजल्ट के ऊपर ध्यान दिलवाने की आ, कोशिश करता हूं कि इस साल जो रिजल्ट आया है उसमें सत्तर दो हज़ार बीस इक्कीस बारहवीं क्लास में नब्बे प्लस के जो बच्चे आए हैं पूरे बानसूर क्षेत्र में सबसे ज्यादा यदि बच्चे आए हैं तो वो आपके आरसीआई स्कूल से हैं।
आरसीआई, हाँ।
इसका प्रमाण ये भी है कि अभी जो इंस्पायर अवार्ड जो है उसकी जो स्कॉलरशिप की जो घोषणा हुई है उस स्कॉलरशिप में छप्पन लाख रुपए की बहुत बड़ी राशि, चार चार लाख रुपए के अकॉर्डिंग हमारे यहाँ छप्पन लाख रुपए की जो स्कॉलरशिप है बच्चे जो है उनको ये स्कॉलरशिप जो है ये प्राप्त हुई है। और ये जो जो रिजल्ट है ये पूरा रिजल्ट जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें पचानवे पॉइंट छह ज़ीरो के साथ में राकेश कुमार बानसूर टॉपर रहा है, बच्चा फर्स्ट टॉपर रहा है। इसी प्रकार चौरानवे पॉइंट छह ज़ीरो के साथ में विवेक शर्मा जो है ये सेकंड टॉपर, बानसूर का सेकंड टॉपर रहा है। इसी के साथ में तिरानवे पॉइंट आठ ज़ीरो के साथ में अंशु नाम की जो बच्ची है ये बायोलॉजी की बानसूर टॉपर बच्ची रही है।
इसी प्रकार ये जो बच्चे हैं आगे तक जो भी आपको दिख रहे हैं नाइन्टी प्लस के जो बच्चे आपके नोटिस में आ रहे हैं, ये सत्तर दो हज़ार बीस सॉरी इक्कीस और बाईस का रिजल्ट है। इसी प्रकार हम अगर आगे बात करें, ये सत्तर दो हज़ार बीस इक्कीस का रिजल्ट है। इस रिजल्ट में निन्यानवे पॉइंट छह ज़ीरो, निन्यानवे पॉइंट चार ज़ीरो, निन्यानवे पॉइंट दो ज़ीरो इस प्रकार से इन परसेंटेज के साथ में फिर बानसूर क्षेत्र के जो टॉपर बच्चे हैं वो आरसीआई स्कूल जो है उससे रहे। इसी प्रकार हम ब्लॉक एच के फिर रिजल्ट्स की यदि मैं बात करना चाहूँ तो ये जो सेशन जो है हमारा उससे जस्ट पहले का, उसमें भी ध्यान दें कि विज्ञान वर्ग में यदि टॉपर अगर कोई बच्चा रहा है तो वो बानसूर से, हमारे यहाँ से उदय कुमार निन्यानवे पॉइंट चार ज़ीरो के साथ में बानसूर फर्स्ट टॉपर रहा है बच्चा। ये जो बच्चे आपको नोटिस कर रहे हैं कि अस्सी प्लस एक सौ छब्बीस बच्चे जो हैं जो बानसूर का सर्वाधिक रिकॉर्ड रहा हुआ है, ये यहाँ स्कूल से आरसीआई स्कूल से आए। इसके अलावा और जो रिजल्ट्स हैं मैं चाहूँगा कि वो जो रिजल्ट्स हैं वो भी आ, आगे दिख रहे हैं।
एग्रीकल्चर
इसी प्रकार जैसे एग्रीकल्चर में जो शेर सिंह सैनी नाम का जो बच्चा है, इस बच्चे ने चौरानवे पॉइंट दो ज़ीरो के साथ में क्षेत्र टॉपर किया है और जिला टॉपर किया है।
जिला टॉप
इसी के साथ में इस बच्चे का जो एडमिशन है परसेंटेज बेस नहीं, मतलब rajasthan का एक टॉपर बच्चा था।
परसेंटेज बेस पे हो गया
मैं बता दूं सर, तो उस समय जोबनेर जो विश्वविद्यालय, जोबनेर जो यूनिवर्सिटी, उसने डायरेक्ट इस बच्चे का एडमिशन जो है बिना किसी टेस्ट के लिया है। वो बच्चे यहाँ से प्रतिभाशाली इस प्रकार के जो बच्चे हैं ये निकले हुए नाइन्टी प्लस हर साल यहाँ से जो बच्चे निकलते हैं। मैं चाहूँगा कि ये बच्चा इस समय हमारे ये जो बच्चा उदय कुमार है ये एम बी बी एस जो है कर रहा है, डॉक्टर जो है लगभग इसकी एम बी बी एस जो है कंप्लीट होने में है।
ये डॉक्टर
तो ऐसे बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो रिजल्ट्स जो है उसके मामले में आपने देखा। और मैं चाहूँगा कि अंदर आपसे और रिजल्ट पर चर्चा करें। जैसा मैंने बताया कि प्रतिवर्ष बानसूर के जो टॉपर विद्यार्थी हैं वो आरसीआई से आते रहे हैं। जैसा इसमें आप लोगों को दिख रहा है, मैं बता दूं कि राकेश कुमार, जैसा पहले मैंने बताया, ये बानसूर का फर्स्ट टॉपर है। इसी प्रकार विवेक शर्मा है, ये सेकंड टॉपर है। बायोलॉजी की टॉपर जो छात्र है, जो पूरे बानसूर टॉपर है, वो विज्ञान वर्ग में जीव विज्ञान में टॉपर है, वो अंशु है।
ऐसे ही एग्रीकल्चर में,
इसी प्रकार एग्रीकल्चर में मीनाक्षी नाम की जो छात्रा है उसने भी फिर से बानसूर में एग्रीकल्चर में टॉप किया है। तो ये टॉपर्स जो है वो आरसीआई से सभी टॉपर्स जो है वो, इसी प्रकार आर्ट का जो टॉपर है अंदर उसका रिजल्ट लगा वो वो भी मैं आप लोगों के नोटिस में डालना चाहूँगा। रिजल्ट्स के मैटर में मैं बताना चाहूँगा कि सर अपने यहाँ जैसे कला वर्ग जो है उसके टॉपर्स भी अपने स्कूल से निकले हुए हैं। जैसे साइंस में तो मैंने आपको अभी बताया कि सब जो टॉपर्स हैं वो चाहे दो हज़ार तेरह से लेकर के किसी भी सेशन की बात करें सभी टॉपर्स जो हैं आरसीआई से निकले हुए हैं। इसी प्रकार आर्ट में मैं बात करना चाहूँगा, इक्यानवे पॉइंट छह ज़ीरो के साथ में नियति विश्वास नाम की बच्ची ने इंग्लिश मीडियम में बानसूर टॉप किया है। और ये जो सभी बच्चे हैं ये अस्सी प्लस अठासी से अबो के जो बच्चे हैं ये सब बच्चे जो हैं ये सब टॉपर आरसीआई से हैं।
जबकि
इस रिजल्ट के साथ साथ मैं आगे और भी चर्चा करना चाहूँगा सर कि अपने यहाँ जैसे बच्चे को पढ़ाई, ये तो बात होगी रिजल्ट्स की, पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा एक्टिविटीज में भी बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए पूरा प्रयास हमारी पूरी टीम करती है। उसमें मैं बताना चाहूँगा, चाहे वो प्रैक्टिकल से संबंधित बात हो, जैसे यहाँ आपको ये नोटिस आ रहा है, मैं लैब में भी लेकर के चलूँगा। ये देखिए यहाँ, इसमें यहाँ फिजिक्स से रिलेटेड जैसे प्रैक्टिकल रेगुलर चल रहे हैं, उसमें केमिस्ट्री से रिलेटेड है, नीचे बायोलॉजी जो है इसमें प्रैक्टिकल करवा रहे हैं, इधर बच्चे केमिस्ट्री में प्रैक्टिकल कर रहे हैं। ये सब जो प्रैक्टिकल्स हैं, चाहे वो कंप्यूटर लैब के हैं, चाहे वो केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी की लैब से रिलेटेड प्रैक्टिकल्स हैं, सभी प्रैक्टिकल्स इसलिए करवाए जाते हैं कि बच्चे जो हैं वो पढ़ाई के साथ साथ प्रैक्टिकल से भी सीख सकें। इसलिए प्रैक्टिकल जो है वो रेगुलर बच्चों को लैब में ले जाकर के बहुत अच्छे पूरा सेटअप लैब का कर रखा है। इसी के साथ मैं बताना चाहूँगा कि एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में अपने यहाँ स्पोर्ट्स में बच्चे बहुत ज़्यादा आते हैं, हाँ। उसके लिए एक्टिविटीज़ हम स्पोर्ट्स की रेगुलर करवाते रहते हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक बार। एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में जैसा कि मैंने बताया कि खेल कूद से संबंधित कोई भी एक्टिविटीज़ हो, पेंटिंग से रिलेटेड हो, मेहंदी प्रतियोगिता हो, सब चीज़ें जो है स्कूल में बीच बीच में बच्चों को करवाई जाती है, इसलिए कि बच्चा पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में भी आगे बढ़े। जैसा आप सबको दिख रहा है कि ये जितने भी आपको नज़र आ रहे हैं ये स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ है, वॉलीबॉल है, इधर खो खो का ग्राउंड आपको दिख रहा है, रन रेस हो रहा है, बच्चे उधर देखिए बास्केटबॉल पर खेल रहे हैं, इंडोर और आउटडोर जो गेम्स हैं वो रेगुलर जो है वो बच्चे करते रहते हैं, जिससे कि बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ से उनका मानसिक और शारीरिक दोनों विकास हो सके। इधर जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो बच्चे हैं इनके जैसे मेहंदी प्रतियोगिता से संबंधित, मेहंदी प्रतियोगिता से रिलेटेड जैसे बच्चे जो हैं वो आपको इसमें नज़र आ रहे हैं। उसी से आगे अपना पर ध्यान देना चाहें तो बच्चों ने जैसे एक्टिविटीज़ के तहत जैसे जैसा कि इस एक्टिविटीज़ में आपने वोट, बच्चों ने वोट बना रखा है, मतलब बच्चे बैठ करके संदेश देने के लिए पिक्चर्स के माध्यम से वोट का। इसी प्रकार आपने इसमें देखा है कि ये जो फ्लैक्स है इसमें मेहंदी प्रतियोगिता जो होती है उसमें भी बच्चों ने मेहंदी प्रतियोगिता जो है इसके मेहंदी कंपटीशन करते हैं। इस प्रकार रंगोली की आपको नजर आ रहा था, उसमें रंगोली कंपटीशन में भी बच्चों को हम अलग अलग फेस्टिवल जो होता है उसके ऊपर ये कंपटीशन करवाते हैं। मैं आप लोगों को जानकारी देना चाहूँगा कि गाड़ियों से संबंधित है, लगभग चालीस गाड़ियों के माध्यम से लगभग तीस किलोमीटर से बच्चे जो है हमारे पास में यहाँ आते हैं। गाड़ियाँ जो हैं जैसे आती हैं मेन कोटपुतली रोड से कैंपस तक आती हैं, कैंपस के सामने अपने अपने ब्लॉक के बच्चों को गाड़ियां छोड़ देती हैं।
आराम से
उसके बाद में गाड़ियों की पार्किंग की व्यवस्था जो है वो ब्लॉक डी के पीछे कर रखी है, वहां गाड़ियां जाकर के पार्किंग हो जाती हैं। जैसे ही अब छुट्टी होगी, कक्षा छह से बारह एच ब्लॉक यानी सीनियर ब्लॉक की सभी कक्षाएं आपने विजिट की।
अब हमारे यहाँ कक्षा नर्सरी से कक्षा फिफ्थ तक के जो बच्चे पढ़ाई करते हैं, ये अलग ब्लॉक में इनकी पढ़ाई होती है ताकि छोटे बच्चों की पढ़ाई से संबंधित और एक्टिविटी से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्याएं नहीं आए। इसके लिए हमने इसको ब्लॉक सी अर्थात प्राइमरी ब्लॉक को हमने ब्लॉक सी के नाम से एक सेपरेट बिल्डिंग में संचालित कर रखा है। और इस ब्लॉक के हेडमास्टर दिनेश जांगिड़ जी मेरे साथ में हैं। सर, अब हमारे जो जैसे वहाँ एच ब्लॉक कक्षा छह से बारह की कक्षा कक्ष विजिट करवाएं, वहाँ की व्यवस्थाएं जो है हमने पेरेंट्स तक पहुंचाई हैं, उनको बताया है। इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं चाहूंगा कि अपने यहाँ की भी सभी व्यवस्थाएं पेरेंट्स जो है उनकी नोटिस में ये आए कि किस प्रकार से हमारा प्राइमरी ब्लॉक यानी ब्लॉक सी में बच्चों को व्यवस्थाएं देते हैं। इसके लिए मैं चाहूंगा कि हम यहाँ का भी आपके विजिट करना चाहेंगे और किस प्रकार से यहाँ की व्यवस्थाएं हैं उसके अकॉर्डिंग आप हमें थोड़ा सा ब्लॉक विजिट करवाएं। जैसे सबसे पहले मैं यहाँ पहुँचा हूँ तो यहाँ मैडम बैठे हुए हैं। हाँ मैडम, आप नमस्ते। आपको यहाँ क्या काम दे रखा है या क्या क्या कार्य आप देखते हैं?
मैं सर्विस सेंटर पे बच्चों की शिकायत, जैसे पेरेंट्स अगर कोई शिकायत करे कि हमारा बच्चा लापरवाही करता है, पढ़ाई नहीं करता है, उसको टीचर तक पहुंचाना या या कोई।
अच्छा अच्छा, जैसा मैंने उधर चर्चा की है मुझे लगता है वही सेम व्यवस्था यहाँ है कि पेरेंट्स जो है उसकी यदि किसी प्रकार की कोई समस्या इस ब्लॉक से संबंधित है, बच्चों को किसी प्रकार की प्रॉब्लम्स आती हो, गाड़ियों की कोई समस्याएं आती हो, तो आप उन सब प्रॉब्लम्स को यहाँ नोट कर लेते हैं
हाँ,
बच्चा कोई बच्चा बीमार हो तो पेरेंट्स के पास फोन करना, फीस के लिए मैम फोन करती हैं,
और फिर उसका सॉल्यूशन।
फीस के लिए या फिर बच्चा के पेरेंट्स।
होमवर्क वगैरह टीचिंग के लिए।
टीचिंग के अलावा जो अदर जो भी एक्टिविटीज हैं या जो भी पेरेंट्स से रिलेटेड कार्य है वो आप यहाँ देखते हैं ताकि पेरेंट्स आपके पास यहाँ पहुंचे। मैं बता दूं ये जो ब्लॉक है ब्लॉक सी, इसके सेकंड फ्लोर पर और फोर्थ थर्ड और फोर्थ फ्लोर पर ये स्कूल जो है ये ब्लॉक संचालित है। और इसमें यहाँ ये जो ऑफिस है इसमें हेडमास्टर साहब जो है दिनेश जी यहाँ बैठते हैं। सर इसका मतलब ये आपके जो क्लासरूम है, यहाँ क्लासरूम जो फर्स्ट शुरू हुआ है, ये क्लास कौन सी क्लास है?
कक्षा first A, section A,
First A. हम चाहेंगे कि एक बार फर्स्ट ए जो है इसके बच्चे जो है, how are you, कैसे हो? अच्छे, पढ़ाई कैसी चल रही है? Sit down. मुझे लगता है क्लास का सबसे छोटा बच्चा। खड़े हो बेटा, वेरी गुड वेरी गुड। यहाँ आओ, मेरे पास आओ। क्या नाम है बताओ? विकास। क्लास कौन सी आपकी? First A. ये आपके यू के जी क्लास जो एडजस्ट है, ये यू के जी क्लास है, इसमें भी बच्चे मंत्रमुग्ध होकर के पढ़ रहे हैं।
first
कैसे हो भाई? मैडम इनको टॉपिक पढ़ा रही है प्रसारित रूप है ना, अठहत्तर आपने लिखा, इसमें सात दहाई आठ इकाई है, बच्चों को सिखा रखा है, मालूम करें। बेटा खड़े हो, वेरी गुड। आप आप सब नहीं, आप खड़े हो, वेरी गुड वेरी गुड। आप यहां आओ।
sit down
ये मैम ने क्या लिख रखा है? पिचानवे। पिचानवे का दहाई क्या है बताओ?
बताओ इसमें से दहाई क्या है? नौ और इकाई पांच। Very good very good. तो इस प्रकार से आप इनको प्रैक्टिस भी करवाते हैं। Thank you. Sit down बेटा, सिट डाउन। ये क्लास यूकेजी,
यूकेजी, इससे क्लास एलकेजी
ये एलकेजी क्लास है। Very good. इसमें भी बच्चे मंत्रमुग्ध होकर के देखो पढ़ रहे हैं। कैसे हैं? क्या पढ़ा रहे हैं मैडम आप?
सर मैं फ्रूट नेम पढ़ा रहा।
Fruits name.
या टीचिंग एड्स के थ्रू भी बच्चों को यहाँ सिखाया जाता है।
अच्छा, टीचिंग एड्स से भी आप बच्चों को पढ़ाते हैं।
हाँ, चार्ट है पोइम वगैरह के
टीचिंग एड जो होता है इसको यूज करते हैं, इससे कलर सिखाते हैं या क्या?
हाँ सर।
बताइए एक बार
सर कलर्स भी सिखाती हूँ और इनको पहचान भी करना सिखाती हूँ कि ये क्या है।
बताओ देखा।
बेटा ये क्या है?
एप्पल।
एप्पल। तो क्या कलर है इसका?
एक बार रुको बेटा, मुझे बताओ ये कलर क्या है?
लाल।
पीला। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? येलो। क्या बोलते हैं? What is this? ये क्या है? ऑरेंज। तो आप ये जो टीचिंग एड्स हैं, बच्चे इसको मार्केट में जाएं या घर रहे हैं तो उनको पहचान सकें, इसलिए आप टीचिंग एड्स यूज करते हैं। अक्सर देखा गया है कि हिंदी मीडियम स्कूल जो होते हैं उनमें टीचिंग एड्स या इस प्रकार की जो व्यवस्थाएं बच्चों को दी नहीं जाती हैं। ऐसा मैंने सुना है कि इंग्लिश मीडियम स्कूलों में ऐसा किया जाता है, लेकिन बहुत अच्छा है कि आपने टीचिंग एड्स जो है उसके बाद मुझे लगता है उधर भी कुछ टीचिंग एड्स आपने रख रखे हैं जिसके माध्यम से आप बच्चों को पढ़ाते होंगे।
टीचिंग एड्स हैं, ये हिंदी के हैं टीचिंग एड्स हैं जो वर्ड्स के बच्चों को कंप्लीट करने सिखाया जाता है इनमें।
सर ये हिंदी के हैं, हिंदी के वर्ड्स भी।
Okay okay, thank you thank you, बहुत अच्छा। आइए भाई, ये बच्चों के लिए फैसिलिटीज यहाँ है और इसमें नर्सरी क्लास है।
अलग से तो
तो आपका मतलब ये छोटी क्लास है दिनेश जी, ये सब यहाँ चल रही है।
यहाँ चल रही है, सेकंड से fifth ऊपर चल रही है।
First second third fourth fifth जो क्लासें हैं वो टॉप फ्लोर पर चलती हैं।
बच्चों के लिए सेपरेट पीने की व्यवस्था छोटे बच्चों की यहाँ है, टॉयलेट की व्यवस्था
आओ, ये जो फ्लोर था इसके ऊपर छोटे बच्चे जो हैं उनके पानी की व्यवस्था, टॉयलेट्स की व्यवस्था, यानी टोटल फैसिलिटीज जो है वो इसी फ्लोर पर है। अब जो ऊपर जिस फ्लोर पर हम चल रहे हैं वहां सेकंड से और फिफ्थ तक की जो कक्षाएं हैं वो संचालित हैं। इन कक्षाओं में भी बच्चे उसी प्रकार से जैसे नीचे पढ़ाई कर रहे हैं वो बच्चों की पढ़ाई चल रही है। मैं इधर जानना चाहूंगा, ये क्लास फिफ्थ ए।
इधर से फिफ्थ ए।
दो फ्लोर में क्लासें जो हैं वो नर्सरी से लेके जैसे आपने देखा फिफ्थ तक की कक्षाएं चलती हैं। इन सब बच्चों के लिए प्रत्येक फ्लोर के ऊपर पानी और टॉयलेट्स की फैसिलिटीज है। इसके अलावा जो टॉप फ्लोर है छत के ऊपर लंच में इन बच्चों को नीचे जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इनके लिए कंप्लीट व्यवस्था टॉप फ्लोर पर कर रखी है। वहीं पानी, टॉयलेट सब फैसिलिटीज है बच्चों को वहां रहती है, जिससे एक बार ये बच्चे इस, इस वाले कैंपस में आते हैं, ब्लॉक सी में पहुंचते हैं और ये बच्चे छुट्टी में ही यहाँ से बाहर निकलते हैं। बीच में इन बच्चों के एक्टिविटीज के लिए, स्पोर्ट्स के लिए खेल का जो ग्राउंड है उस खेल ग्राउंड में स्पोर्ट्स जो स्पेस है हमारा वहां पहुंच जाते हैं। एक्टिविटीज जो है सर उसका जो पीरियड है इनका आपने फिक्स कर रखा है,
हमने पीरियड फिक्स करके वीकली दो बार
वीक में दो बार है, प्लस में आठवां पीरियड में देखता हूं कि आप आठवां जो पीरियड आता है आप लोगों का उसमें आप इन बच्चों को वहां ले जा करके और स्पोर्ट्स के लिए ले जाते हैं। जैसे अभी आपका लास्ट पीरियड अब आने वाला है तो मुझे लगता है अभी आप स्पोर्ट्स जो है इसकी एक्टिविटीज जो है उसके लिए आप ले जाएंगे।
हाँ करवाएंगे।
तो जैसे स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज हो मैं चाहूँगा कि आप हमें वहाँ भी बुलवाएं, जिससे स्पोर्ट्स से संबंधित एक्टिविटीज जो है वो भी हम पेरेंट्स को बता सकें, दिखा सकें। क्योंकि अब छुट्टी होने वाली है, आठवां पीरियड चल रहा है, जैसे छुट्टी होगी उस समय सभी गाड़ियां ब्लॉक्स जो है इनके सामने आकर के लग जाती हैं। सभी बच्चे उस गाड़ियों में जाकर के एक एक करके और लाइन से वो बच्चे, पहले छोटे बच्चे, उसके बाद में बड़े बच्चे, उनमें भी गर्ल्स और बॉयज जो है अलग अलग रूट रूट के अकॉर्डिंग स्टाफ जो है उसके साथ में आकर के और गाड़ियों में बैठ जाते हैं। फिर गाड़ियां एक एक करके यहाँ से रवाना हो जाती हैं। इस प्रकार से मैं आपको आज ये बताना चाह रहा था कि सुबह जब गाड़ियां आई हैं उससे लेकर के और अब छुट्टी हो रही है तब तक का पूरा कैंपस जो है आ, आपको हमने विजिट करवाया। मैं चाहूंगा कि आप ऑफलाइन आकर के भी और कैंपस को विजिट करें। धन्यवाद। ब्लॉक एच और ब्लॉक सी दोनों ब्लॉक अर्थात हिंदी मीडियम के सभी बच्चों के लिए आज हमने क्लासें विजिट की, पढ़ाई जो है उससे संबंधित विभिन्न कक्षा कक्ष जो है विजिट किए, असेंबली से संबंधित विभिन्न प्रकार की एक्टिविटीज जो है वो हमने विजिट की। पढ़ाई के साथ साथ आज सर बहुत जरूरी हो गया है कि बच्चों को एक्स्ट्रा एक्टिविटीज में भी परफेक्ट किया जाए और उस एक्स्ट्रा एक्टिविटीज में हमारे यहाँ बच्चों की फैसिलिटीज के लिए लगभग चार बीघा में प्ले ग्राउंड बना रखे हैं। छोटे बच्चों के अकॉर्डिंग ये प्ले ग्राउंड जो है यहाँ बच्चों के खेलने से संबंधित विभिन्न प्रकार की व्यवस्थाएं, जिसमें झूले हैं, फिसल पट्टियां हैं, स्लाइड्स हैं, अन्य विभिन्न प्रकार की एक्टिविटीज जो है वो मैडम जो है और उनके जो अन्य जो टीचर्स हैं वो करवाते रहते हैं, ताकि बच्चों का मानसिक विकास जो है उसके साथ साथ शारीरिक विकास भी हो सके।
धीरे धीरे स्लाइड स्लाइड है।
इसी प्रकार इसके जस्ट आगे जो ग्राउंड आपको नजर आ रहा है वो ग्राउंड बास्केटबॉल का ग्राउंड है। इस बास्केटबॉल के ग्राउंड में बड़े बच्चे जो हैं वो भी अपनी खेल की जो एक्टिविटीज है, जो इनके पीरियड लगा रखे हैं, आठवां पीरियड लगभग एक्टिविटीज का होता है। उससे आगे जो आपको नजर आ रहा है वो वॉलीबॉल का ग्राउंड है, उसमें भी बच्चे वॉलीबॉल की प्रैक्टिस करते हैं। इसी प्रकार टेबल टेनिस, उसके आगे खो खो, कबड्डी, इस प्रकार से एक्टिविटीज में एक्स्ट्रा करिकुलम जो है उसकी एक्टिविटीज के लिए हमने बच्चों को फैसिलिटीज देने के लिए ये सब व्यवस्थाएं जो है कर रखी हैं, जिससे बच्चा शारीरिक और मानसिक उसके दोनों ही प्रकार से बच्चे का विकास हो सके। इस प्रकार की एक्टिविटीज नियमित रूप से बच्चों की संचालित रहती हैं सर। और मैं बताना चाहता हूं सभी अभिभावकों को कि आज आपने हमारा जो कैंपस टूर था उसमें हिंदी मीडियम का जो ब्लॉक जो है, इसके दो ब्लॉक चलते हैं। प्राइमरी के जो बच्चे हैं उनका ब्लॉक अलग है, बड़े बच्चों के लिए ब्लॉक अलग है। उनकी टीचिंग से संबंधित, प्रैक्टिकल से संबंधित और नॉन टीचिंग एक्टिविटीज जिसमें स्पोर्ट्स से रिलेटेड एक्टिविटीज आपको हमने दिखाई। हम चाहेंगे, आपसे निवेदन करना चाहेंगे, जब भी आपको समय लगे आप ऑफलाइन आकर के विद्यालय कैंपस में, कैंपस और जो हमारा जो ब्लॉक है उसको विजिट करें। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, thank you.